मैंने ऐसे बहुत सारे Freelancers को देखा है जिनके पास टैलेंट तो होता है, लेकिन वो जहाँ पे मात खा जाते हैं वो है उनकी प्रपोज मेकिंग स्किल्स। आज मैं एक ऐसे ही टूल के बारे में बात करने वाला हूँ जिससे आपकी प्रपोजल स्किल्स जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. आज हम लोग जिस टूल के बारे में बात करने वाले हैं, जिस टूल का मैं रिव्यू करने वाला हूं, वो है Fresh Proposals. इसके थ्रू आप लोग proposals भेज सकते हो अपने clients को एक वेल डॉक्यूमेंटेड फॉर्मेट में। और रिव्यू के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसको एक्चुअल में यूज़ भी कैसे करना है। मैं खुद एक फ्रीलांसर था, मैंने खुद बहुत सारे Freelancers को हायर किया है, so I do know what I am talking about. इस टूल का Giveaway भी होने वाला है, सो वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो proposal होता क्या है? Proposal बेसिकली ये होता है कि आप क्लाइंट को क्या काम करके देने वाले हो, आपकी हिस्ट्री क्या रही है, आपका, आपकी टीम में कौन-कौन है, कितना बजट रहेगा उसका और मेंटेनेंस चार्जेस क्या रहेंगे, पूरा उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड और वो चीज़ें जो आपने पास में करी है जो उस प्रोजेक्ट को इम्पैक्ट कर सकती है, वो सब proposal में आ जाता है। जैसे कि details page, cover page, scope क्या रहेगा प्रोजेक्ट का, प्रोजेक्ट की टाइमलाइन क्या रहेगी, बजट क्या रहेगा, टीम के बारे में, आपके पास्ट एक्सपीरियंस के बारे में, टेस्टिमोनियल्स और टर्म्स ऑफ सर्विस क्या रहेंगे, कॉन्ट्रैक्ट क्या रहेगा और आखिरी में सिग्नेचर। ये सब एक proposal में होता है ना। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि यही होना चाहिए या इसके ऊपर नहीं हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की सर्विस अपनी प्रोवाइड करा रहे हो और किस टाइप का आपका क्लाइंट है। सो Fresh Proposal एक ऐसा ही टूल है जो कि आपको हेल्प करता है एक अच्छे proposal बनाने के लिए। तो मैं इसके Features पे पहले टच ऑन कर देता हूँ। यहाँ पर आपको टेम्पलेट्स मिल जाती है, 40 प्रीमेड यहाँ पे टेम्पलेट्स मिल जाती है, हर टाइप की आपको टेम्पलेट्स मिल जाती है। ये सारी अलग-अलग डिफरेंट यहाँ पे कैटेगरीज इन्होंने दी है कि आप कौन सी कैटेगरी में हो। जैसे मान लो मुझे चाहिए मार्केटिंग के लिए, let's search for account base, ठीक है। अब मुझे अगर डिजिटल मार्केटिंग में भी यहाँ पर है, डिजिटल मार्केटिंग में मुझे करनी है सोशल मीडिया मार्केटिंग, तो ये मेरी टेम्पलेट यहाँ पे रेडीमेड आ गई है। आपको सिर्फ यहाँ पर आप लोग अपना डेटा वगैरह चेंज कर दोगे जो भी आपको चेंज करना है, एंड इसके बाद हम लोग इसे सेंड कर देंगे अपने क्लाइंट को। इसको यहाँ पर हम लोग इजीली एडिट भी कर सकते हैं, जो भी आपको यहाँ पे डिटेल्स वगैरह एडिट करनी है हम लोग यहाँ पे कर लेंगे। क्लाइंट फर्स्ट नेम ये ऑटोमेटिकली इंक्लूड कर लेगा। और अगर यहाँ पर आपको कुछ अपना टेक्स्ट डालना है, आपका क्या गोल्स हैं, वो सब यहाँ पर आप लोग डाल सकते हो। अब अगर मैं इसके Editor की बात करूँ तो आप लोग यहाँ पर अपनी टेम्पलेट पूरी स्क्रैच से भी क्रिएट कर सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप लोग इन्हीं की टेम्पलेट का यूज़ करो। आप लोग यहाँ पे अपने सेक्शन पेजेस बना सकते हो, कवर पेजेस बना सकते हो, सेक्शन लिस्ट बना सकते हो एंड इजीली उसको यहाँ पे न्यू सेक्शन पे जाऊँगा मैं, यहाँ पर अपना एंटर दे दूंगा के पी सेक्शन। यहाँ पर मेरा एक सेक्शन बन गया ये वाला। अब मैं इसमें यहाँ पर अपने पेजेस डाल सकता हूँ या फिर एक और सेक्शन डाल सकता हूँ। और यहाँ सर आप यहाँ पर आपको टूल बार मिल जाएगा कि आपको यहाँ पे क्या डालना है, टेक्स्ट डालना है, टेक्स्ट आप लोग यहाँ पे डाल सकते हो। और।
सो, इसके Editor में सारे इंपॉर्टेंट फंक्शंस आपको मिल जाएंगे। जो एक चीज़ यहाँ पे स्टैंड आउट करती है वो है फीस टेबल। फीस टेबल में आप लोग अपने जो भी आप लोग जॉब कर रहे हो उसका डिस्क्रिप्शन दे सकते हो, जैसे पोस्ट क्रिएशन, और यहाँ पर आप लोग प्राइस दे सकते हो कि एक पोस्ट का कितना प्राइस रहेगा। मान लो I am taking hundred rupees. फिर यहाँ पर क्वांटिटी में मैं आपकी अराउंड थर्टी पोस्ट बना के दूंगा, तो ये टोटल आ गया हमारा थ्री थाउजेंड का। उसी तरीके से हम लोग यहाँ पे क्वांटिटी एडिट कर सकते हैं, ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा। और यहाँ पर हम लोग इसको ऑप्शनल भी कर सकते हैं कि क्या ये ऑप्शनल है, क्या क्लाइंट को ये लेना है कि नहीं लेना है, वो ये खुद ही डिसाइड कर लेगा। उसके बाद client can edit quantity, client खुद यहाँ पे क्वांटिटी एडिट कर सकता है कि उसको तीस पोस्ट चाहिए कि महीने की सिक्सटी पोस्ट चाहिए, वो खुद यहाँ पे इस क्वांटिटी को एडिट कर सकता है। इसी टाइप से यहाँ पर आप लोग इसको फिक्स भी कर सकते हो। तो जो इसका फी टेबल है यहाँ पर आपको सारे वेरिएबल्स मिल जाते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए। फिर हम लोग यहाँ पर एक और रो ऐड कर देते हैं और यहाँ पे क्वांटिटी में हमने कर दिया इसको ईयरली, तो ये हमारी प्राइसिंग आ गई, फिर ये आ गया। और यहाँ पर एक और चीज़ जो आपको डिफरेंट मिलती है वो है वीडियो Editor. यहाँ पे आप लोग वीडियो पे जाके वीडियो में एम्बेड कर सकते हो अपने यहाँ पे वीडियोस को। ये मैंने ऑलरेडी एम्बेड करके रखा था तो मैं इसको ले आता हूँ। ये रहा मेरा वीडियो आ गया। ये हम यूजुअली किसी भी PDF में नहीं कर सकते, ना कि ये एडिट वाला फंक्शन दे सकते हैं, तो इसमें अब आपको ये भी मिल जाएगा। सो I think इसका Interface अच्छा है, लेकिन यहाँ पर इम्प्रूवमेंट हो सकता है। जैसे कि कैनवा का Interface है वो मेरे लिए one of the best interface है एडिटिंग के लिए आउट देयर। सो इसी तरह से यहाँ पर भी इंप्रूवमेंट हो सकता है, लेकिन by no means it's a bad editor, it is a decent editor, लेकिन इंप्रूवमेंट्स हो सकते हैं यहाँ पर। सो ये वाला टूल PDF से कैसे डिफरेंट है, देखो यहाँ पर एक तो आप क्लाइंट ना आपकी सर्विसेज को सिलेक्ट कर सकता है, जैसे मैंने आपको फी शेड्यूल बताया, वो अपनी सर्विसेज को सिलेक्ट कर सकता है, क्वांटिटी वो खुद डिसाइड कर सकता है, हम लोग वहाँ पे कुछ ऑप्शनल भी रख सकते हैं, तो क्लाइंट के हाथ में यहाँ पे ईजी कंट्रोल मिल जाता है, वो आप लोग PDF में नहीं कर सकते हो। फिर वीडियो प्लेबैक का फीचर है, वो भी आपको PDF में नहीं मिलेगा। फिर यहाँ पे साइन का भी फीचर है, वो भी PDF में नहीं मिलेगा, क्लाइंट एक्सेप्ट कर सकता है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेविगेशन Features भी मिल जाते हैं जो कि PDF में पॉसिबल नहीं है। और कुछ इस टूल में काफ़ी इंटरेस्टिंग Features भी है जो आपको सिंपल PDF में नहीं मिलेंगे, उसके बारे में भी अभी हम लोग बात करते हैं। तो अगर मैं इसके Interface की यहाँ पे बात करूँ तो जैसे ही आप लोग लॉगिन करेंगे आपको इस टाइप का Interface मिल जाएगा, डैशबोर्ड मिल जाएगा, जहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि आपने कितने proposals भेजे हैं, कितने अचीव हुए हैं, कितने लोगों ने एक्सेप्ट किए हैं। तो यहाँ पर आपको एक बेसिक स्टार्ट्स मिल जाएंगे। फिर proposals, यहाँ पर हमारा मेन खेल शुरू होता है कि आप लोग यहाँ पर अपने न्यू proposals क्रिएट कर सकते हो। यहाँ से आपके स्क्रैच से यहाँ पर आप लोग क्रिएट करोगे। I will usually recommend to go with the templates one. यहाँ पे अच्छी टेम्पलेट्स आपको मिल जाएगी। फोर्टी टेम्पलेट्स है, एक जो टेम्पलेट ये बता रहा है वो मैंने एक्स्ट्रा क्रिएट करी है। तो यहाँ पर जैसे मुझे सॉफ्टवेयर में जाना है, सॉफ्टवेयर में जा करके मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में यहाँ पे प्रीव्यू करके सिलेक्ट करके एडिट करके अपने क्लाइंट को भेज दूंगा। उसी तरह से यहाँ से Content Library है। Content Library मतलब आपने कुछ सेक्शंस बना के रखे हैं, उन सारे सेक्शंस को आप लोग रीयूज़ कर सकते हो। मान लो कुछ फ़ी है, फ़ी फ़ी शेड्यूल मैंने एक ऑलरेडी बना के रखा है, उस फ़ी शेड्यूल को मुझे हर टेम्पलेट में यूज़ करना है, अलग अलग टेम्पलेट में यूज़ करना है, तो मैं उसको Content Library में डाल दूंगा। और इमेजेस हैं, मैं मुझे कुछ इमेजेस बार बार यूज़ करनी पड़ती है, उसको भी मैं Content Library में डाल दूंगा। तो बेसिकली जो भी आपको रीयूज़ करना रहता है वो आप लोग इस Content Library में डाल देते हो। फिर यहाँ पर आप लोग अपने clients को मैनेज कर सकते हो, जितने भी आपके clients हैं सबको इंपोर्ट कर सकते हो, सबको एक साथ चीज़ें सेंड कर सकते हो। सेटिंग्स में जाता हूँ तो कस्टम डोमेन आ जाता है, ईमेल वाइट लिस्टिंग आ जाती है, कंपनी का लोगो डाल सकते हो, इंटीग्रेशन है जेपियर के साथ में। अब अगर मैं इसके Mobile Experience की बात करूँ तो जो आप लोग लिंक सेंड करोगे वो Mobile Experience में भी अच्छा दिखेगा। मैंने ऐसे proposal देखे हैं जो लोग मुझे भेज देते हैं एंड जब मैं उसको खोल के देखता हूँ तो वो मुझे एक वेबसाइट की तरह दिखता है, बट इस केस में वो ऐसा नहीं रहेगा। फिर आता है यहाँ पे Analytics का फीचर। मेरे हिसाब से ये वाला फीचर इस टूल को रियली स्टैंड आउट कर देता है, काफ़ी अच्छा फीचर है ये। Analytics में बेसिकली ये बताता है कि कब किस क्लाइंट ने खोला है, कब उसमें कौन सा एक्शन लिया है, कौन से सेक्शन में उसने ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है। तो वो मैं अभी आपको यहाँ पे शो करता हूँ। जैसे मेरा एक proposal था जो मैंने भेजा था, ये रहा डेमो वन। मैंने यहाँ पे इसकी मैं proposal समरी पे जाता हूँ तो ये रही मेरी proposal एक्टिविटी। पहले तो यहाँ से मैं क्लाइंट सेलेक्ट कर लूँगा, जैसे कि क्लाइंट है डी डी ई ई के नाम से मेरा। तो इस क्लाइंट ने टोटल कितने मिनट तक मेरा ये वाला proposal देखा है, दो मिनट उन्नीस सेकंड तक, चार बार ये देख चुका है और कब इसने लास्ट टाइम देखा था। तो इस चीज़ से मुझे पता चल जाता है कि उसने खोला है कि नहीं खोला है, क्या उसने पढ़ा भी है कि नहीं पढ़ा है। और फिर यहाँ पर आता है हमारे पास टॉप व्यूड सेक्शंस, इसने कौन से सेक्शन में सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है, सिग्नेचर पे किया है, कवर पेज पे किया है, welcome note पे किया है। और यहाँ पर आपको proposal एक्टिविटी भी देखने को मिल जाती है, कब कब इसने खोला है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो अब इससे हमें क्या फ़ायदा होगा, इससे आपको फॉलो अप करने में काफ़ी ईजी हो जाएगा। मान लो आपके क्लाइंट ने खोला लेकिन उसको पढ़ा नहीं है, तो फिर आप लोग उसको पाँच दिन बाद फिर से रीच आउट कर सकते हो कि did you got the time to go through the proposal. एक सेक्शन है जहाँ पे वो स्टक हो गया है, मान लो बजट सेक्शन में वो स्टक हो गया है, तो फिर आप लोग उनको फॉलो अप करके पूछ सकते हो कि क्या आपको बजट में कोई प्रॉब्लम है। फिर एक सेक्शन है जिसको बार बार विजिट करके देख रहे हैं, यहाँ पर हमें विजिट का भी दिख जाता है कि कितने बार इन्होंने विजिट किया है उस सेक्शन को। जैसे मान लो welcome note पे तो हमेशा ज़्यादा विजिट्स ही रहेंगे, लेकिन कोई एक नीचे वाला सेक्शन है जहाँ पे उन्होंने काफ़ी बार विजिट किया है, जैसे स्कोप ऑफ सर्विस पे विजिट किया है, तो फिर उनको स्कोप ऑफ सर्विस में शायद से कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, तो फिर आप लोग उनको फॉलो अप करके वो चीज़ें ईजिली एक्सप्लेन कर देते हो। तो इससे जो आपका फॉलो अप कम्युनिकेशन होगा वो और बेटर हो सकता है अगर आप लोग इस Analytics tool को प्रॉपरली यूज़ करोगे तो। ये Analytics फीचर अच्छा है, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें एक फीचर मिसिंग है, वो है बाउंस का फीचर। बाउंस मतलब कौन से सेक्शन के बाद क्लाइंट ने क्विट कर दिया। अगर ये ये वाला फीचर भी इसमें होता तो ये वाला टूल काफ़ी अच्छा हो जाता। एंड जैसे मान लो उसने यहाँ पर बजट का एक सेक्शन है, बहुत सारे clients ने इस बजट के सेक्शन से पेज को क्विट कर दिया, तो मुझे समझ में आ जाएगा कि शायद से मेरे जो clients को रीच आउट कर रहा हूँ वो उस बजट के रेंज में नहीं है, मुझे या तो अपना बजट कम करना पड़ेगा या फिर मुझे अपना क्लाइंट बेस चेंज करना पड़ेगा। तो बाउंस का फीचर भी मैं देखना चाहूँगा इस टूल में इन फ्यूचर, फिलहाल तो नहीं है। अब यहाँ पर क्लाइंट इसे साइन भी कर सकता है। जैसे ये एक proposal है, इसको ऑलरेडी मैंने साइन कर दिया और ये मेरा डेमो क्लाइंट था, इसने भी यहाँ पर साइन कर दिया है। यहाँ पर आपको एक साइन का बटन देखने को मिल जाएगा और क्लाइंट इसे देन डाउनलोड भी कर सकता है। इसके बाद आता है हमारे पास कस्टम डोमेन का फीचर। यहाँ पर आपको कस्टम डोमेन्स भी देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि अभी जो मेरा डोमेन है वो है K P dot fresh proposals dot com. तो मैं कस्टम डोमेन पे जाके यहाँ पर अपना डोमेन नेम ऐड कर सकता हूँ, उससे ये मेरे डोमेन नेम पर आ जाएगा, जैसे proposals dot Kripesh dot com. तो ये थोड़ा और प्रोफेशनल लुक देगा उसे। अब अगर मैं इनके रोड मैप की बात करूं तो ये रहा हमारे पास इनका रोड मैप। जो मुझे इसमें सबसे अच्छा फीचर लगा है वो है स्ट्राइप पेमेंट का इंटीग्रेशन। अब यहाँ पर इंटीग्रेशन के बाद ये टूल काफ़ी अच्छा और पावरफुल हो जाएगा, क्योंकि जैसे ही मैं यहाँ पे proposal भेजूंगा क्लाइंट सीधे यहाँ पर एक्सेप्ट और डिनाई कर सकता है मेरे proposal को, साथ ही साथ पेमेंट भी कर सकता है डायरेक्टली उसी proposal में से। पावर्ड बाय स्ट्राइप रहेगा वो, तो वो अपने क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड से पेमेंट आपको कर सकता है। और ये चीज़ें जो आपके पुराने क्लाइंट्स हैं उनके लिए काफ़ी कन्वीनियंट रहेगी कि वो सिर्फ proposal देख के डायरेक्टली उसी समय पेमेंट भी कर सकते हैं। और इससे जो आपके अपवर्क और फाइवर पे जो एक्स्ट्रा चार्जेस कटते हैं उससे भी आप लोग बच जाओगे। सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर आपको इनके फोरम मिल जाते हैं, यहाँ पर इनके सारे आर्टिकल्स हैं एंड बहुत ज़्यादा नहीं है। आई होप इनके फ्यूचर में और आर्टिकल्स आएँ, लेकिन स्टार्टिंग के लिए डिसेंट है। लाइव चैट सपोर्ट भी है जो कि फ़िलहाल एक्टिव है और आपको पाँच मिनट के अंदर, मुझे तो पर्सनली यहाँ पे पाँच मिनट के अंदर रिप्लाई आ गए थे। अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो इनकी वेबसाइट पे आपको dollar eighteen per month per user की मिलेगी आपको, और एक यूज़र यहाँ पे दस proposal भेज सकता है। लेकिन appsumo पर अभी ये डील पर है, लाइफ टाइम इसकी डील यहाँ पे चल रही है, जहाँ पे इसकी प्राइसिंग आपको मिल रही है डॉलर फोर्टी नाइन की, जहाँ पर एक यूज़र है और थर्टी एक्टिव proposals है। मतलब मैंने एक proposal बना दिया और वो क्लाइंट ने रिजेक्ट नहीं किया है ना एक्सेप्ट किया है, वो एक्टिव में रहेगा। जैसे ही उसने एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर दिया वो अनएक्टिव हो जाएगा। तो आप लोग थर्टी टोटल एक्टिव proposals यहाँ पे बना सकते हो, अनलिमिटेड clients को भेज सकते हो, अनलिमिटेड टेम्पलेट्स है, जितनी टेम्पलेट्स आती जाएगी वो आपको मिलती जाएगी डॉलर फोर्टी नाइन वाले प्लान में। वाइट लेबलिंग है, मतलब आप लोग यहाँ पर अपना डोमेन नेम भी सेट कर सकते हो। टाइम की बात करूँ तो आपको शुरुआत में एक से लेकर दो घंटे तक लग सकते हैं। इवन अगर आप लोग उनकी प्री मेड टेम्पलेट्स को भी ट्वीक करोगे तो भी आपको इतना टाइम तो मिनिमम लगेगा अपने पहले proposal को क्रिएट करने के लिए। सो, मैं पर्सनली इस टूल को भी फ्रीलांसिंग के लिए नहीं यूज़ करूंगा, क्योंकि मैं तो अभी फ्रीलांसिंग नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं इसको काफ़ी और डिफरेंट सिनेरियोज के लिए भी यूज़ कर सकता हूँ। जैसे मैं जब स्पॉन्सर्स को रीच आउट करता हूँ, क्लाइंट्स को कंसल्ट करता हूँ, फिर अगर मैं किसी को रीच आउट कर रहा हूँ, कोई मैंने कोर्स बनाया है मुझे उसे सेल करना है, मुझे टेस्टिमोनियल चाहिए किसी से, एंड एम्प्लॉय को मुझे ऑफर लेटर्स भेजने हैं, या फिर मैं इसको फ्यूचर में एज अ बैकलिंक आउटरीच भी मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ कि मुझे कोई वेबसाइट्स को रीच आउट करना है एंड देन फिर मैंने वो टेम्पलेट बना दी, फिर मैंने वो किसी और को आउटसोर्स कर दिया कि ये वाली टेम्पलेट का यूज़ करके आप लोग दूसरे वेबसाइट ओनर्स को रीच आउट करो। सो मेरे proposals में एक एक्स फैक्टर आ जाएगा और वो मुझे थोड़ा स्टैंड आउट कर देंगे बाकी क्राउड से। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स के बारे में बात करूँ तो जो इसका Editor है वो थोड़ा ग्लिची मिला है मुझे, बाउंस सेगमेंट नहीं है यहाँ पे Analytics फीचर में, ईमेल टेम्पलेट्स है लेकिन उसको और थोड़ा बढ़ाया जा सकता है, जैसे इट लुक्स वेरी बेसिक, ठीक है, यहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा ईमेल टेम्पलेट्स नहीं देखने को मिलती है, हालांकि ये इसका मेन फीचर भी नहीं है, लेकिन इन फ्यूचर ईमेल टेम्पलेट्स जो है उसको थोड़ा और अच्छा किया जा सकता है, उसमें थोड़ा और डेटाबेस इंक्लूड किया जा सकता है। अभी आपको पाँच से लेकर दस टेम्पलेट्स देखने को मिल जाती है, दैट्स इट। फिर Editor में कुछ एडवांस चीज़ें यहाँ पर आपको थोड़ी कॉम्प्लेक्स लगेगी, जैसे थोड़ा इंपोर्ट करना, Content Library को इंपोर्ट करना, तो उसका जो यूज़र Interface है उसको थोड़ा और ईजी बनाया जा सकता है। सो, क्या ये आपको टूल लेना चाहिए? मेरे हिसाब से इस टूल के पैसे एट प्रेजेंट तो आप लोग एक ही क्लाइंट से वसूल कर लोगे, तो definitely go for this one. ये टूल आपको स्टैंड आउट करने में काफ़ी हेल्प करने वाला है, क्लाइंट्स को रीच करने में काफ़ी हेल्प करने वाला है। और अगर आप लोग अभी स्टार्टिंग कर रहे हो तो शायद से आप लोग इस टूल को अभी स्किप कर सकते हो, लेकिन आप लोग ऑलरेडी क्लाइंट्स के साथ में डील करते हो, आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है, तो फिर आप लोग डेफिनेटली इस टूल में इन्वेस्ट कर सकते हो। और अगर अभी तक आप लोग कोई proposal tool का यूज़ नहीं कर सकते हो तो फिर इट्स गुड। और अगर आपको नहीं करना इन्वेस्ट तो जो मेरी पुरानी ट्रेडिशनल ट्रिक है कि वीडियो बना के भेजो, वो भी आप लोग कर सकते हो। उसका डिटेल्ड वीडियो मैंने बनाया, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। सो ट्राई करना है तो कर सकते हो। appsumo पे आपको सिक्सटी डेज का रिफंड भी मिल जाता है। अब अगर यहाँ पर मैं Giveaway के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर दो Fresh Proposals के लाइफ टाइम अकाउंट्स आपको Giveaway में दिए जा रहे हैं। इसका रिजल्ट 27 दिसंबर को आएगा, संडे को आएगा। मैं अपने कम्युनिटी टैब में पोस्ट कर दूंगा। और अगर आपको Giveaway पसंद आते हैं तो do hit the like button, it really helps me and motivate me कि मैं इस तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए ला पाऊँ। पार्टिसिपेट कैसे करना है, पार्टिसिपेट के लिए आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर चले जाओ, अपना ईमेल आईडी एंटर कर लो और आप लोग ऑटोमेटिकली Giveaway में पार्टिसिपेट कर लोगे। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.